Hello cadets, welcome to Fauji batch. और Sainik School का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर रहे हैं अपन एक्सरसाइज थ्री, है ना। तो आज अपन करेंगे यूनिटरी मेथड का एक्सरसाइज थ्री, लेकिन उससे पहले मैं आपको नए बैचेस के बारे में बता दूँ। Navodaya 2023 के लिए आपका रिवीजन बैच लॉन्च हो चुका है, जिसमें आपके पूरे फुल डिटेल में Video Lectures तो है ही, जिसमें आपको माइंड मैप के थ्रू रिवीजन मिलेगा। प्रीवियस ईयर पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर Navodaya के डिस्कस किए जाएँगे लाइव, और आपको यहाँ पर टेस्ट मिलेगा जो कि मात्र वन नाइंटी फाइव रुपीज में। और Sainik School का 2023 के बैच में तो आप लोग एनरोल्ड हैं ही। अगर आपके कोई छोटे भाई बहन है जो Sainik School 2024 के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आप उनको ये सजेस्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं 2022 और 2023 में आपका Sainik School के लिए जो हमने फौजी बैच बनाया, उसमें हमने आपके लिए कितनी सारी नई नई चीजें ऐड करी, कितने सारे नए नए फीचर्स ऐड करे। तो अब आप सोचो कि 2024 में आपको क्या मिलने वाला है इसमें। और प्लस आप Sainik School के बारे में ऑलरेडी जानते हो। मैथ्स में आपको यहाँ पर तीन तीन एक्सरसाइज मिल रही है। एक्सरसाइज वन एकदम सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं लेकिन जो एकदम कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं, जो आपको कॉन्सेप्ट याद कराएँगे। Exercise two the most important questions, और एक्सरसाइज थ्री प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मात्र तीन साल के थे, लेकिन अगले साल आपको कम से कम पांच से दस साल के previous year questions chapter wise मिलने वाले हैं। पूरे वीडियो डिटेल लेक्चर्स मिलने वाले हैं, फिर आपके माइंड मैप, नोट्स, टेस्ट और सब कुछ आपको यहाँ पर मिलने वाला है सैनिक 2024 के बैच में, जो मात्र चौदह सौ रुपए का आपका कोर्स है। एंड then Navodaya 2024 के लिए आपका कोर्स लॉन्च किया गया है, जिसमें फौजी बैच सैनिक के जैसे ही पूरे आपके मॉड्यूल्स मैथ्स के होंगे, जिसमें तीन तीन एक्सरसाइज होंगे, exercise one, exercise two, exercise three. Exercise one आपके conceptual question, exercise two Navodaya के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और एक्सरसाइज थ्री Navodaya के previous year questions chapter wise. सोच सकते हो। और मात्र मात्र तीन डिजिट में 975 में ये आपका ऐप में अवेलेबल है। अभी आप जाओगे नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी हुई है ऐप की, ऐप डाउनलोड करो और एक बार ये बैचेस को जरूर चेकआउट करो। अगर आप स्पेसिफिक RMS के लिए कोर्स देखना चाह रहे हैं कि RMS की तैयारी करना चाह रहे हो, तो RMS के लिए भी आपको सेम उसी तरीके से तैयारी मिलेगी, जिसमें एक्सरसाइज टू में RMS के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे और एक्सरसाइज थ्री में RMS के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे चैप्टर वाइज पूरे के पूरे, जो कि मात्र बारह सौ नब्बे रुपए में है। इस पूरे के अलावा एक कूपन कोड भी आपका वहां पर है टेन परसेंट ऑफ के लिए, फौजी टेन। कूपन कोड क्या है? फौजी टेन। फौजी टेन अगर आप डालोगे तो टेन परसेंट ऑफ हो जाएगा, रिवीजन बैच में छोड़ करके, रिवीजन बैच में छोड़ करके बाकी तीनों बैचेस में आपका टेन परसेंट और ऑफ हो जाएगा। और ये जो कूपन है, this coupon is only valid for first fifty. ये कूपन में हमने डाल रखा है, फिफ्टी टाइम्स यूज होगा, उसके बाद वो कूपन अपने आप यूज नहीं होगा। सो जल्दी से आप जाओ, ऐप डाउनलोड करो और आप एक बार इस सारे कोर्सेज को चेकआउट करो। चलो तो अब अपन आगे बढ़ते हैं जल्दी से फटाक से। आज अपन को करना है एक्सरसाइज थ्री आपका फौजी बैच का। ये आपका एक डेमो भी जैसे हो जाएगा यहाँ पर कि ये exercise one, exercise two, exercise three आपको मॉड्यूल्स मिल रही हैं और ये आपको होमवर्क दिया जा रहा है, होमवर्क दिया जा रहा है, उनका डिस्कशन किया जा रहा है, सब कुछ पूरे साल भर से। मैं और shresth sir, the great shresth sir जो है वो आप हम दोनों मिलके आपको यहाँ पर पूरा सैनिक के लिए, Navodaya के लिए, RMS के लिए गाइड कर रहे हैं, क्लास सिक्स और क्लास नाइन्थ। चलो सो अब क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या लगेगा कॉन्सेप्ट देखेंगे और फटाफट अपन सॉल्व करेंगे। जैसे यहाँ पर क्या बोला है, the cost of four dozen, the cost of four dozen of banana, चार डजन, एक डजन में कितना होता है? बारह, है ना, क्वांटिटी है। अब एक डजन एप्पल बोल रहे हो तो बारह एप्पल, एक डजन मैंगो बोल रहे हो तो बारह मैंगो, डजन का मतलब है बारह, ठीक है। तो चार डजन जो मैंगो है वो साठ रुपए के हैं। How many bananas can be purchased for twelve point five rupees? आपको क्या बोला है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव रुपीज में, है ना, ट्वेल्व पॉइंट फाइव रुपीज में आप कितना खरीद पाओगे? साठ रुपए में आपको चार डजन बनाना मिल रहे हैं। तो आप ये देखो, ये क्वेश्चन कब का है, Sainik School एंट्रेंस एग्जाम दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस के Sainik School के एंट्रेंस एग्जाम में ये सवाल पूछा गया था। तो आप सोच सकते हो कितना रेलेवेंट है ये आपका क्वेश्चन Sainik School के लिए, दो हज़ार बीस में पूछा गया था। चलो, तो चार डजन मतलब कितने, फोर इंटू ट्वेल्व, इतने डजन कितने के हैं, साठ रुपए के, तो एक्स डजन आएंगे ट्वेल्व पॉइंट फाइव रुपीज में, है कि नहीं। और अब अपन को ये देखना है, मैंने तो ये मान लिया कि कितने बनानास आ रहे हैं आपके ट्वेल्व पॉइंट फाइव रुपीज में एक्स। अब सबसे पहला कॉन्सेप्ट यहां पर क्या लगाना है कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि इनडायरेक्टली। डायरेक्टली का मतलब क्या था सर? डायरेक्टली का मतलब था एक बढ़ाने में दूसरा बढ़े तो डायरेक्टली, और एक बढ़ाने में दूसरा घटे तो वो इनडायरेक्टली। तो आप खुद बोलोगे हाँ सर, नंबर ऑफ बनाना ज्यादा खरीदोगे तो पैसे ज्यादा लगेंगे, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो आप इनको डायरेक्ट इक्वल कर सकते हो। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं एवरीवन, ध्यान से देखो, क्रॉस मल्टीप्लाई है ना, चला दो। तो four into twelve into twelve point five is equal to sixty into x. ये सिक्सटी यहां मल्टीप्लीकेशन में उधर जाएगा तो डिवीजन में, तो four into twelve into twelve point five upon sixty, five times five two ज़ा टेन डॉट फाइव फाइव ज़ा twenty five, twenty five into four is hundred और एक डेसिमल है तो टेन। कितने बनानास खरीद सकते हो? दस बनाना आप खरीद सकते हो। यस, इजी था पक्का। चलो मैं थोड़ा साइड आ जाता हूं, जब मैं लिखूं तो आपका बोर्ड दिखाई दे, ठीक है। अब बोर्ड दिखाई देगा मैं जब भी लिखूंगा तो। क्लियर? बहुत आसान था, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था। तो एक तरीके से आप ये बोल सकते हो कि अड़तालीस बनानास आपके साठ रुपए के थे, तो एक बनाना कितने का हो जाएगा? इसको इस तरीके से भी कर सकते थे। एवरीवन ध्यान दो, इस सेम क्वेश्चन को आप इस तरीके से भी कर सकते थे। यहां पर मैं आपका कोई रफ पेपर हो तो खोल दूं। हम्म, ये देखो, इस सेम क्वेश्चन को आप ऐसे कर सकते थे। चार डजन मतलब अड़तालीस बनानास, अड़तालीस बनानास कितने के थे? साठ रुपए के। तो एक बनाना का कितना, कितने का हो गया? सिक्सटी अपॉन अड़तालीस इंटू आपको, सॉरी कितने रुपए में, उल्टा क्वेश्चन था, उल्टा क्वेश्चन था, उल्टा क्वेश्चन था, साठ रुपए में 48 बनाना तो एक रुपए में कितने बनाना हो जाएँगे? 48 बाई सिक्सटी तो एक रुपए में इतने बनाना मिल रहे हैं तो 12.5 में कितने मिलेंगे? इंटू 12.5 ये भी आपका आंसर आता है 10 तो आपको जैसे करना है, आप वैसे कर सकते हो, आपको इस टाइप से करना है, आप इस टाइप से कर सकते हो, उस टाइप से करना है, उस टाइप से कर सकते हो। दोनों थ्योरी मैंने आपको क्लास में बताई है एवरीवन पूरी थ्योरी बताई ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल की और इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल की, कैसे आपको कैंची चलानी है यस चलो तो I hope आपने पूरा लेक्चर देख रखा है एक्सरसाइज वन कर ली है एक्सरसाइज टू कर ली है and now you are watching exercise three और ये भी करने के बाद ये मॉड्यूल आपको मिल चुकी है यस चलो, जिसको भी ये मॉड्यूल नहीं मिली है, आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो और ऐप के फ्री सेक्शन में जा सकते हो, जहाँ पर ये पूरी की पूरी मॉड्यूल फ्री में आपके लिए अवेलेबल है। ओके ऐप डाउनलोड करो, ऐप में जाने के बाद फ्री मटेरियल में जाना, फ्री मटेरियल में जाने के बाद Sainik School में जाना और Sainik School के अंदर आपको 2024 2023 के अंदर आपको मिल जाएँगे ये सारे के सारे मैथ्स के मॉड्यूल। चलो अगला सवाल पढ़ते हैं, कितने सवाल हैं, कितने सोच रहे हो? सत्रह सवाल, तीन साल में यूनिटरी मेथड से सत्रह सवाल पूछे गए हैं। सोच सकते हो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, है ना? चलो तो जल्दी से आगे बढ़ते हैं और जल्दी से सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, जल्दी से सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। चलो 12% can finish a piece of work in 15 days. 12% जो है कितने दिन में कंप्लीट कर सकते हैं? 15 दिन में। तो आपको बोला how many days, कितने दिन लगेंगे अगर 20% काम करे तो, है ना? अब एक बात बताओ, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि इनडायरेक्टली? आप बोलोगे सर इनडायरेक्टली लोग बढ़ेंगे तो दिन कम लगेंगे ना। आप लोग एक बात बताओ, अगर आप लोगों की मैडम या आप लोगों के जो सर हैं वो अगर आप लोगों का तीन तीन लोगों का ग्रुप बनाते हैं प्रोजेक्ट करने का, तो आपको कुछ टाइम लगेगा। अब तीन की जगह अगर छह छह लोगों का ग्रुप बनेगा तो प्रोजेक्ट जल्दी होगा ना। जितने ज़्यादा लोग उतना जल्दी काम होगा, तो नंबर ऑफ़ पर्सन्स बढ़ेंगे तो डेज घटेंगे, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और जब भी इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है तो ये जो रेशियो है वो डायरेक्ट बराबर नहीं होता, उल्टा होके बराबर होता है। अगर डायरेक्टली होता तो 12 बाई बीस, पंद्रह बाई एक्स के बराबर होता, लेकिन ये इनवर्सली है तो एक को पलट दो, एक्स बाई पंद्रह। तो देखो x की वैल्यू कितनी आ गई, ये पंद्रह यहाँ डिवीज़न पे उधर जाएगा तो मल्टीप्लीकेशन में बारह बाई बीस इंटू पंद्रह, फाइव थ्री जा फाइव, फोर जा फोर, थ्री जा थ्री, थ्री जा नाइन, नौ दिन लगेंगे बस। अगर बारह पर्सन को पंद्रह दिन लग रहे हैं तो बीस पर्सन अगर आ जाएँगे तो उनको कितना दिन लगेगा? नौ दिन लगेगा। ठीक है क्या? चलो आगे बढ़ते हैं फटाक से। चलो अगले सवाल पे आते हैं, है ना, अगले सवाल पे आते हैं।
आपका the temperature drops 15 degree Celsius in the last 30 days. Okay, आपको क्या बोला है कि 15 डिग्री सेल्सियस कम हुआ 30 दिन में। If the rate of temperature drops remain same, rate change same है, मतलब जिस तरीके से अभी टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा था आगे भी वैसा ही होगा। मतलब अभी 30 दिन में 15 हुआ था तो अगले फिर 30 दिन में कितना होगा, 15 होगा। तो आपको क्या बोला है कि कितना डिग्री सेल्सियस कम होगा अगले 10 दिन में। तो देखो ये तो ओरल क्वेश्चन बता सकते हो, ओरल, पेन भी चलाने की जरूरत नहीं है। 30 दिन में 15 डिग्री चेंज हो रहा है तो 10 मतलब 3 गुना कम। अरे 30 और 10 में कितने का अंतर है, तीन का, तीन गुने का अंतर है ना। तो 3 गुना कम दिन में 3 गुना कम आपका टेम्परेचर चेंज होगा, तो 15 बाई 3 इज 5। अरे 30 दिन में 15 डिग्री चेंज हुआ, मतलब हर 10-10 दिन में 5 5 5 चेंज हुआ, तो डायरेक्ट। और अगर डायरेक्ट नहीं करना, वैसे तो डायरेक्ट आंसर आपका इसका आ रहा है बी, इजी है ना। देखो ये क्वेश्चन पूछा गया था Sainik School एंट्रेंस एग्जाम 2019, 2019 में आपका ये सवाल पूछा गया था। यस, चलो तो जल्दी से देखते हैं। द टेम्परेचर ड्रॉप्ड, हाँ ठीक है, तो 30 दिन में 15 ड्रॉप हुआ, तो आपको बोला है 10 दिन में कितना ड्रॉप होगा, तो आप बोलोगे सर ये तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो डायरेक्ट इक्वल कर दो, तो x बाई पंद्रह जो है आपका वो 10 बाई तीस के बराबर हो जाएगा। दोनों साइड रेसिप्रोकल किया, एक साइड नहीं दोनों साइड, तो एक जीरो ने एक जीरो को मार दिया, फाइव वन जा फाइव, सॉरी, थ्री वन जा थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ये फाइव उधर चल जाएगा, तो x is equal to five five degree Celsius. Easy था, बहुत आसान ओरल सवाल था, पढ़ते के साथ आप ओरली कर सकते थे। अगला सवाल, 30 man can do a piece of work. मैं फिर से बोल रहा हूं, आई थिंक मैंने ये फौजी बैच में जब आपको पढ़ाया था तब 1 लाख बार ये बात बोला है कि पहले क्वेश्चन को सॉल्व करो फिर सॉल्यूशन देखो, नहीं तो कुछ नहीं चमकेगा, है ना। तो अगर आप चाहते हो कि इस क्वेश्चन का मैक्सिमम बेनिफिट आपको मिले तो आप पहले अटेम्प्ट करो, स्क्रीन को पॉज करके अटेम्प्ट कर लेना अगर नहीं किए हो तो। वैसे तो आप मॉड्यूल आपको मैं दे चुका हूं। चलो, 30 man can do a piece of work in 16 days, ठीक है, 30 मैन है, मैन एंड डेज, 30 मैन 16 दिन में कर पा रहे हैं। हाउ मेनी डेज, कितने दिन रिक्वायर्ड होंगे अगर 8 मैन वो काम को कर रहे हैं। तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, बताया था मैंने, नंबर ऑफ मैन अगर बढ़ेंगे तो डे कम लगेंगे, नंबर ऑफ मैन कम हो रहे हैं तो डेज ज्यादा लगेंगे। 16 से तो ज्यादा लगेंगे, सारे ऑप्शन 16 से ज्यादा हैं। अगर एक ही ऑप्शन 16 से ज्यादा होता तो करने की जरूरत ही नहीं, डायरेक्ट टिक मारते और आगे बढ़ जाते। समझ रहे हो कैडेट्स, है ना। चलो तो जल्दी से आगे आते हैं और इसको करते हैं। अब 30 बाई आठ इज इक्वल टू, ये डायरेक्ट डायरेक्ट नहीं होगा, ये एक रेसिप्रोकल हो जाएगा क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो x की वैल्यू हो जाएगी 30 बाई आठ इंटू सोलह। यहां पर देखो ये 16 यहां पर डिवीजन में है, उधर जाएगा तो मल्टीप्लीकेशन में, तो 30 इंटू सोलह बाई आठ, तीस इंटू सोलह बाई आठ, एट वन जा एट टू जा सिक्सटीन, सिक्स थर्टी टू जा सिक्सटी। और ये ओरल क्वेश्चन था आपका, ओरल क्वेश्चन था, ठीक है। आ, हाँ तीस मैन है और आपका यहाँ पर क्या बोला है? एट मैन। कितना टाइम्स आपने कम कर दिया, आप ये देख लो, थर्टी से एट। अच्छा नहीं, वो तो सिक्सटीन को डिवाइड कर पा रहा है। हाँ कैलकुलेट थोड़ा सा करना पड़ेगा। चलो ठीक है, सिक्सटी डेज आ रहा है वो, थर्टी मैन है, चलो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, करेक्ट है करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं जल्दी से। The cost of a dozen, a a मतलब वन, वन डजन पेन। देखो अब आप बोलोगे सर कितने डजन तो दिया ही नहीं, ये लिखा है ना a, a cost of a dozen, a dozen मतलब वन डजन, एक डजन मतलब बारह पेन जो है वो कितने के हैं, एक सौ अस्सी रुपए के। The cost of eight ball pen is 56. The ratio of cost of pen to the cost of ball pen is, pen और बॉल पेन का आपको रेशियो बताना है, तो मतलब एक एक पेन का प्राइस निकालना है। बारह पेन एक सौ अस्सी रुपए के, तो एक पेन कितने रुपए का हो जाएगा, तो आप बोलोगे सर एक सौ अस्सी बाई बारह, बारह मिल के एक सौ अस्सी थे ना, तो एक पेन कितने का, एक सौ अस्सी बाई बारह, ठीक है। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, सिक्स ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, पंद्रह रुपए का एक पेन कितने का आ गया, पंद्रह रुपए का। और एक बॉल पेन कितने का आ जाएगा, तो आप बोलोगे सर फिफ्टी सिक्स के, फिफ्टी सिक्स के आ, आपके कितने थे, सॉरी फिफ्टी सिक्स रुपए में आठ बॉल पेन थे, आठ बॉल पेन फिफ्टी सिक्स रुपए के, तो एक बॉल पेन कितने का हो जाएगा, अपॉन एट, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, सात रुपए का। तो दोनों का रेशियो बोला है, तो दोनों का रेशियो क्या हो जाएगा, पंद्रह अपॉन सात। A is the correct answer. बहुत इजी था। देखो Sainik School एंट्रेंस एग्जाम 2019 में पूछा गया था, और ये चैप्टर इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि सत्रह सवाल, टोटल सेवनटीन क्वेश्चंस पिछले तीन साल में इस चैप्टर से पूछे गए थे यूनिटरी मेथड से। सोच सकते हो कितना इंपॉर्टेंट है ये। ओके चलो, सो फिफ्टीन बाई सेवन, आपको बारह पेन के ये प्राइस दिया था, आठ बॉल पेन का ये, तो दोनों का एक एक का प्राइस निकालना था और अपन को क्या निकालना था, रेशियो। तो रेशियो अपन ने निकाल लिया। अगले सवाल पे चलते हैं। अटेम्प्ट करने के बाद ही देखना, नहीं तो कोई फायदा नहीं होगा कैडेट, सच, सच बता रहा हूं मैं, ठीक है। चलो, The truck requires एक सौ आठ litre of diesel to cover a distance of 594 kilometer. 594 kilometre चलने के लिए एक सौ आठ लीटर का डीजल पेट्रोल लग रहा है। How much diesel will be required for the distance of 1650 kilometer? अगर 1650 किलोमीटर चलना है तो कितना, कितना रिक्वायर्ड होगा? मान ले रहा हूं x required होगा, तो एक सौ अस्सी, एक सौ आठ, एक सौ आठ लीटर में डिस्टेंस जो कवर किया वो डिस्टेंस कितना कवर किया, 594। तो x लीटर में डिस्टेंस करेगा 1650। एक बात बताओ सबको, कैडेट पास आओ पास आओ पास आओ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि इनडायरेक्टली? आप बोलोगे सर डायरेक्टली, जितना लीटर बढ़ाएँगे गाड़ी में, जितना ज्यादा लीटर ऑफ पेट्रोल आप डलवाओगे गाड़ी उतना ज्यादा चलेगी ना। तो अगर आपका दूरी बढ़ रही है तो लीटर भी बढ़ेगा, और ज्यादा दूर जाना है तो ज्यादा पेट्रोल लगेगा। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, सीधी सी बात, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो डायरेक्ट दोनों इक्वल हो जाएगा। 108 by x is equal to 594 upon 1650, ठीक है। ये थ्री टाइम्स मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि थ्री टाइम्स है? नहीं नहीं, थ्री टाइम्स तो नहीं है, थ्री टाइम्स नहीं है। तो एक क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो 594x, यहां पर लिख रहा हूं इज्जत से, इसके बाद यहां पर 594x is equal to 1650 into एक सौ आठ, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, this into this equal to this into this. अब ये इसको उधर ले जाता हूं 594 को, तो 1650 इंटू एक सौ आठ अपॉन 594, ठीक है। तो मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि 108 जो है वो 5 टाइम्स जाएगा, 5 टाइम्स नहीं, नहीं जाएगा, 5 टाइम्स नहीं जाएगा, कितने से जाएगा कट, दो टू टू से काट लो, चलो टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू नाइन ज़ा एटीन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ठीक है, सेवन एट नाइन, थ्री से जाएगा ये, थ्री नाइन ज़ा twenty seven, twenty eight, twenty nine, two, three nine ज़ा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, थ्री वन ज़ा थ्री फोर फाइव टू, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है, फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री टू ज़ा जा रहा था वो तो, थ्री इलेवन ज़ा, ठीक है, थ्री एक, एक दो तीन चार बार कटा, एक दो तीन चार बार कटा, ठीक है, थ्री इलेवन, इलेवन, इलेवन से ही जा रहा होगा पक्का, वन सिक्स फाइव जीरो जा रहा है क्या इलेवन से, इलेवन वन ज़ा इलेवन फाइव इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव जीरो, यस जा रहा है, जा रहा है, एक सौ पचास, एक सौ पचास इंटू दो इज तीन सौ, तीन सौ लीटर लगेगा। देखो कैलकुलेशन था बस, और कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं था, है ना, पूरा एक साथ कोई भी नहीं कट रहा था, मतलब ये आपका 11 टाइम्स कटता, डायरेक्ट आप काट सकते थे अगर आपको दिख जाता तो। मैंने पूरा टू टू और थ्री थ्री करके काटा है, तो लास्ट में पूरा का पूरा कट गया, लास्ट में कितना बच गया 150 fifty into two, that is equal to 300। बस इस पूरे चैप्टर में देख रहे हो क्या है, बस आपको ये पहचानना है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि इनडायरेक्टली, उसके बाद आपको और कुछ भी नहीं करना है, और सारे क्वेश्चंस आराम से हो रहे हैं एकदम। चलो now Sara poured one and one by eight cup of lemonade each in five glass, ठीक है, ईच इतना कप उसने डाला, ईच इन फाइव ग्लास, पांच ग्लास में उसने इतने इतने कप लेमोनेड डाले, ठीक है, नींबू का कुछ बना हुआ डाला। What was the total amount of lemonade Sara poured in five glass, हर एक ग्लास में उसने इतना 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 डाला है, तो पांच ग्लास में कितना डाली होगी, इंटू फाइव। बस Sainik School एंट्रेंस एग्जाम 2018 का सवाल है, है ना। तो देखो आपको यहां पर क्या बोला है, हर एक ग्लास में पांच ग्लास है, एक दो तीन चार पांच, पांच ही है भैया, पाँच। हर एक में डाली उसने one and one by eight, one one by eight, मतलब कितना? Eight one eight and one nine, nine by eight, ठीक है क्या? Nine by eight. सो आपको क्या बोला, पाँच ग्लास में कितना हो जाएगा? इंटू फाइव, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव बाई एट, ठीक है। सो नाउ अब डिवाइड कर दो उसको, आपको किसमें लाना है? मिक्स्ड फ्रैक्शन में। एट फाइव जा फोर्टी फाइव बच गया, तो five complete five by eight, five complete five by eight. अब आप बोलोगे सर इतना करने की क्या जरूरत है? बिल्कुल इतना करने की क्या जरूरत है। इसमें कितना डाला? वन वन बाई एट, इसमें कितना डाला? वन वन बाई एट, इसमें कितना डाला? वन वन बाई एट, सब में उतना डाला तो one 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 one, सब में one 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 cup तो डाला, कितने कप? पाँच कप, और सब में one by eight, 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 तो टोटल कितना? Five by eight. डायरेक्ट। आप बोलोगे सर क्या क्या, अगर हाँ मान लो अगर ये फाइव बाई एट जो है ये इंप्रॉपर बन जाता तो फिर उसको डिवाइड करके यहाँ पर ऐड करते। बात समझ में आई? जैसे मान लो जो one by eight, one by eight, one by eight, one by eight डाले, अगर वो मिला के एक कप से ज्यादा हो जाता तो एक कप यहाँ पर ऐड हो जाता ना, लेकिन नहीं हुआ। ये भी क्या है आपका प्रॉपर फ्रैक्शन, तो इसको फिर आपको और आगे कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। सब में कितना डाला? एक पूरा कप और एक कप का वन बाई एट, तो एक एक कप तो पूरे में डाला पाँचों में, तो पाँच कप तो ये हो गया, और one by eight, one by eight, one by eight, one by eight, one by eight कितना हो गया? फाइव बाई एट, तो total five, five by eight. Oral question था, ये भी करने की जरूरत नहीं है बिल्कुल। जितने भी लोगों ने डायरेक्ट किया है गुड, डायरेक्ट नहीं किया तो भी गुड, आपने किया है ना, आपने कॉन्सेप्ट्स लगाए, आपने पढ़ा, आपका दिमाग चलना चालू हो गया, दैट इज गुड। और अगर गलत हो गया तो अपने आप को देखो कि क्या गड़बड़ी हुई और अपने आप को ऑर्डर करो कि ये गलती आपसे दोबारा नहीं होनी चाहिए। यस, चलो now Ritu has one by four of a sack of rice. जो पूरा कुछ राइस होगा है ना, उस राइस में से रितु के पास वन बाई फोर्थ है, ठीक है। She divides the rice equally into seven bag. अब उसने क्या किया, जो वन बाई फोर्थ उसके पास था उसको सात अलग-अलग बैग में डाल दिया। What fraction of full sack of rice in each bag? का सवाल था भैया, पूरा राइस था, ये पूरा स्लैक ऑफ राइस था, इसका वन बाई फाइव फोर्थ रितु के पास था, इसके और कितने टुकड़े कर दिए? सात, तो डिनोमिनेटर में एक और क्या मल्टीप्लाई हो जाएगा? सेवन, है ना। तो बस आंसर आ गया सेवन फोर ट्वेंटी एट, वन बाई ट्वेंटी एट। क्या था? ऑलरेडी आपके पास एक चौथाई है, उसका और सात हिस्सा कर दिया आपने, है ना, एक चौथाई का और सात हिस्सा आपने कर दिया, मतलब डिवाइड बाई सेवन। अगर किसी को ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो ऐसे कर सकते हो, वन बाई फोर को फिर डिवाइड कर दिया किससे? सेवन से, तो इसको मल्टीप्लाई करने के लिए क्या लिखोगे? वन बाई सेवन, तो वन बाई ट्वेंटी एट। ये याद है ना कैडेट्स, बताया था डिवाइड को जब भी मल्टीप्लाई बनाओगे ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, डिवाइड को जब भी मल्टीप्लाई बनाओगे वो रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो डिवाइड बाई सेवन जो था वो हो जाएगा into one by seven which is equal to one by twenty eight.
ये एक्सरसाइज थ्री मैं लाइव क्यों नहीं ला रहा हूँ? क्योंकि लाइव में आप लोग you know आप लोग से बात तो होते रहती है तो ये क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत टाइम लग जाता है ना? आपके पूरे एक घंटे, डेढ़ घंटे की वीडियो बच्चे लोग लाइव आते हैं, पूरा लाइव रहते हैं एक एक घंटा, डेढ़ डेढ़ घंटा, और उसमें मात्र आठ से दस क्वेश्चन हो पाता है है ना? अभी देखो जैसे ट्वेंटी वन मिनट्स में एट हो गया। अगर ये लाइव क्लास होती तो ये आठ क्वेश्चन सॉल्व करने में तुम लोग एक घंटा लगा देते। है ना, मैं देता आप लोग पोल और फिर उसके बाद आप लोगों का आंसर देखता, बहुत आप लोगों का टाइम वेस्ट होता। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि एग्ज़ाम के टाइम आप लोगों का टाइम वेस्ट हो, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट हो। इसलिए एक्सरसाइज थ्री मैंने पूरी रिकॉर्ड करके डाल दी। जो क्वेश्चन में डाउट है, आओ और फटाक से देखो, मॉड्यूल तो आपके पास है ही, बात समझ में आई। तो इसी वजह से मैंने आपका ये रिकॉर्डेड लेक्चर डाला, नहीं तो मैं लाइव आ सकता था भाई, मेरा फ़ायदा है। यूट्यूब में वीडियोस व्यूज़ आते वॉच टाइम बढ़ता वॉच टाइम बढ़ता तो यूट्यूब और लोगों को दिखाता यूट्यूब में और लोग आते, लेकिन ना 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 ना, अभी हमारा है कि आपका टाइम वेस्ट ना हो, आपको कम से कम टाइम में चीज़ें मिले, इसीलिए मैं इसको रिकॉर्डेड लेकर के आ रहा हूँ आपके पास। ठीक है लाइव लाने में मेरा मेरा टाइम तो उतना उतना ही लगता है कि नहीं, बल्कि अच्छा है लाइव में आता, एक घंटा, डेढ़ घंटा यही चीज़ खिंचा जाता, और फिर एक घंटे में वॉच टाइम आता, पचास लोग आप लोग लाइव रहते हो तो है कि नहीं, पचास घंटे, सौ घंटे का लाइव वॉच मिनट आ जाता है तो आपका फ़ायदा के लिए हमने इसको रिकॉर्डिंग किया है। The boat is flowing in still water still water मतलब रुका हुआ स्टिल स्टिल ठहरा हुआ, है ना, रुका हुआ। तो स्टिल वाटर में जो आपके बोट की जो स्पीड है वो कितनी है? अठारह किलोमीटर पर आवर। तो आपको बोला है मीटर पर सेकंड में कितनी होगी, ये तो मैंने आपको बताया है। एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है, एक किलोमीटर में आपका होता है एक हज़ार मीटर। और एक घंटे में कितने सेकंड्स होते हैं, तीन हज़ार छह सौ सेकंड्स। एक घंटे में साठ मिनट और हर एक मिनट में साठ सेकंड, तो तीन हज़ार छह सौ सेकंड। तो इतना सब करने की ज़रूरत है ना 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 ना। मैंने आपको डायरेक्ट बताया है, जब भी किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा तो आपको फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करना है, और जब भी मीटर पर सेकंड से आपको मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है तो 18 बाई फाइव से मल्टीप्लाई करना है। थ्योरी में बताया था, याद है ना, पक्का याद रखना इस बात को। तो 18 ने 18 को मार दिया और 5 आंसर आपका आ गया, कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। अगले सवाल में आते हैं, टेंथ वाले में। A can lay railway track between two given stations in 16 days and B can do the same work in 12 days. With the help of C, they did the job in 4 days only. Then C alone can do the job in how many days? A अकेला जो है, देखो इस टाइप के क्वेश्चंस मैंने आपको बताए थे किस टाइप से करना है, एकदम अच्छे से याद रखना। A अकेला जो है वो 16 दिन में काम कर पा रहा है, B अकेला जब है तो वो <coughs> बारह दिन में कर पा रहा है, सी अकेला जो है तो मैं मान ले रहा हूं वो एक दिन में काम कर पा रहा है, और तीनों मिल के जब काम करे तो सिर्फ़ चार दिन में काम कर दिए। ठीक है, तो आपको बोला है कि सी अकेला कितने दिन में काम कर रहा है वो बताओ। चलो इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, देख लो आपको मालूम है all India Sainik school entrance exam 2020 का सवाल है। Sainik School एंट्रेंस एग्ज़ाम 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, वर्क एंड पर्सन वाला, है ना। तो अब एक बात बताओ, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको मैंने मॉड्यूल में एक्सरसाइज टू में भी दिए हैं बहुत बार, और वहाँ पर मैंने डिस्कस भी किया है। आज फिर मैं इसको कर रहा हूँ, अच्छे से देखना कैसे।
एक आदमी जो है वो पूरा का पूरा काम सोलह दिन में कंप्लीट कर रहा है। मतलब वो एक दिन में कितना काम कर रहा होगा? वन बाई सिक्सटीन। वो पूरा का पूरा कंप्लीट काम वन है मान लो, तो वो कितने दिन में कंप्लीट कर रहा है? सोलह दिन में। तो एक दिन में वो कितना काम किया? वो एक दिन में काम किया वन बाई सिक्सटीन। बी वाला जो है वो बारह दिन में पूरा काम किया, तो वो एक दिन में कितना काम किया? One by twelve. सी वाला जो है वो एक्स दिन में पूरा काम किया, तो एक दिन में कितना काम किया? वन बाई एक्स। तो तीनों मिलके एक दिन में कितना काम किए? One by sixteen plus one by twelve plus one by x. बोलो हाँ कि ना? पक्का चमक रहा है। ए ने सोलह दिन में वो पूरा काम किया, तो एक दिन में कितना काम किया होगा? One by sixteen, one by sixteen. B ने बारह दिन में पूरा काम किया, तो एक दिन में कितना काम किया होगा? One by twelve. सी ने एक्स दिन में पूरा काम किया, तो एक दिन में कितना काम किया होगा? One by x. तो एक दिन में तीनों मिलके कितना काम किए होंगे? एक दिन में तीनों मिलके जो काम किए वो कितना हो गया? One by sixteen plus one by twelve plus one by x. ठीक है, अब तीनों मिलके, ध्यान से सुनो, तीनों मिलके चार दिन में पूरा काम कर रहे हैं, तो पूरे तीनों मिलके एक दिन में कितना काम करेंगे? वन बाई फोर। क्या इधर जो मैंने लिखा था वो भी लिखा था, एक दिन में तीनों क्या काम कर रहे हैं, और ये भी क्या है, एक दिन में तीनों कितना काम कर रहे हैं, तो दोनों बराबर होगा। लगाओ बुद्धि, है कि नहीं, है ना। देखो चार दिन में आपको सवाल क्या बोला कि चार दिन में तीनों मिलके काम कर रहे हैं, तो तीनों मिलके एक दिन में कितना काम करेंगे? वन बाई फोर। तो हमेशा यही काम करना है, यही काम अपन ने एक्सरसाइज टू में भी किया था जब ये क्वेश्चंस आए थे। यस, तो बस वन बाई एक्स की वैल्यू हो जाएगी one by four minus one by sixteen minus one by twelve. ठीक है, देखो ये यहाँ पर प्लस में है, इधर आएगा माइनस, ये प्लस में है, इधर आएगा माइनस, नीचे एलसीएम आ जाएगा, फोर फोर सा सिक्सटीन होता है और फोर थ्री सा ट्वेल्व, तो फोर तो कॉमन है और फोर थ्री सा twelve, twelve into four, four to सा एट, फोर फोर्टी एट, एलसीएम कितना आ गया फोर्टी एट। ठीक है, फोर इंटू ट्वेल्व टाइम्स तो ट्वेल्व माइनस सिक्सटीन कितने टाइम्स जाएगा, सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री टाइम्स जाएगा तो ऊपर में थ्री माइनस ट्वेल्व कितने टाइम्स जाएगा, ट्वेल्व फोर टाइम्स तो ऊपर में फोर, तो twelve minus three minus four, twelve minus four हो जाएगा एट, एट माइनस थ्री हो जाएगा five, five by forty eight. One by x, one by x की वैल्यू आई, ध्यान से देखो यहाँ पर एक पेज ऐड करता हूं मैं, one by x, one by x की वैल्यू आई एवरीवन, वन बाई एक्स की वैल्यू आई फाइव बाई फोर्टी एट, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी फोर्टी एट बाई फाइव। कैसे रेसिप्रोकल कर दिया, इधर भी रेसिप्रोकल इधर भी रेसिप्रोकल, तो एक्स की वैल्यू आ गई फोर्टी एट बाई फाइव, इसको रेशनल उसमें करोगे मिक्स्ड फ्रैक्शन में तो फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, थ्री बच गया तो nine complete three by five, nine complete three by five, nine complete three by five, C is the correct answer.
ठीक है, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पिछले साल पूछे गए हैं Sainik School में, इसीलिए मैं करा रहा हूं। एक्सरसाइज टू में भी कई सारे इस टाइप के क्वेश्चंस मैंने आपको दिए थे कि ए अकेला इतने दिन में कर रहा है, बी अकेला इतने दिन में कर रहा है, सी अकेला। इसमें कोई फॉर्मूला आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, है ना। आप डायरेक्ट लगा सकते हो कि सोलह दिन में काम कर रहा है तो वन अपॉन सोलह प्लस वन अपॉन बारह plus one upon x is equal to one upon four, है ना। डायरेक्ट आप इस चीज को लगा सकते हो और आप इसका सॉल्यूशन निकाल सकते हो। चलो अगले सवाल पे आते हैं जल्दी से। Ashu takes twelve days to complete the work. Ashu को बारह दिन लग रहे हैं। Pranav takes ten days to complete the same work. Ashu, Pranav and Ramu takes five days. देखो सेम क्वेश्चन डिट्टो दो हज़ार उन्नीस में, सोच रहे हो ये सेम इस टाइप का कॉन्सेप्ट दो हज़ार बीस में भी दो हज़ार उन्नीस में भी। तो अब आप डायरेक्ट लगा सकते हो, बारह दिन में कंप्लीट काम कर रहा है तो एक दिन में वन बाई ट्वेल्व, दस दिन में पूरा काम कर रहा है तो वन बाई टेन। और आशु, प्रणव एंड रामू, तीनों, रामू का मान लो एक्स दिन में काम कर रहा है टोटल, तो एक दिन में कितना करेगा one by x which is equal to, तीनों मिलकर कितने दिन में कर रहे हैं पांच, तो एक दिन में कितना काम करेंगे वन बाई फाइव डायरेक्ट। तो वन बाई एक्स की वैल्यू हो जाएगी one by five minus one by ten minus one by twelve. तो डायरेक्ट एलसीएम देख लो कितना जाएगा, ट्वेल्व हो गया आपका, five into two into two, नहीं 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 five into two into two कैसे हो गया, ट्वेल्व में तो फोर थ्री फोर इंटू थ्री, फाइव इंटू टू और फाइव इंटू वन, कॉमन तो कुछ भी नहीं है, एलसीएम निकालना है ना, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, तो फाइव की हाईएस्ट पावर है वन, टू की हाईएस्ट पावर है वन, थ्री की हाईएस्ट पावर है वन, फोर की हाईएस्ट पावर है वन, तो फाइव टू ज़ा टेन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी, तो फाइव को कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर टाइम्स, माइनस टेन को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ा, बारह से, बारह को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ा, टेन से, तो बाईस माइनस चौबीस माइनस चौबीस माइनस बाईस। देखो कैलकुलेशन है बस, ये लिख दिया आपने खत्म, ये लिख दिया बस, उसके बाद कैलकुलेशन है, गणित खत्म। चलो तो चौबीस में से बारह गया तो बारह बचा, बारह में से दस गया तो दो बचा, तो दो बाई एक सौ बीस। तो देखो वन बाई एक्स की वैल्यू है दो बाई एक सौ बीस, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी एक सौ बीस बाई टू, तो two six twelve, sixty, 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 C is the correct answer. ठीक है, समझ में आ गया कैडेट्स? क्या बोला कि आशु जो है वो बारह दिन में काम कर रहा है, तो एक दिन में कितना काम किया, एक बाई बारह। प्रणव दस दिन में, तो एक दिन में कितना किया, वन बाई टेन। और रा, रामू जो है वो मान लो एक्स दिन में पूरा काम किया, तो एक दिन में कितना किया, one by x, which is equal to तीनों मिलके, तीनों मिलके पांच दिन में पूरा काम कर रहे हैं, तो एक दिन में कितना काम करेंगे, वन बाई फाइव, और आंसर आपका आ गया। ठीक है, चलो देख लो दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस दोनों में सेम टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। ओके, और आप देख रहे हो कि पिछले साल में जब भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं बहुत इजी पूछे गए हैं और कुछ कॉन्सेप्ट्स के ऊपर ही पूछे गए हैं, और ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपको मैंने फौजी बैच में बहुत अच्छी तरीके से एग्जांपल्स के साथ, एक्सरसाइज वन के साथ, एक्सरसाइज टू के साथ पूरे के पूरे पढ़ाए हैं। चलो, An aeroplane covers a certain distance at a speed of दो सौ चालीस kilometer per hour in five hours. To cover the same distance in one two by three hours, it must have a speed of ठीक है, देखो आपको क्या बोला? Airplane covers a certain distance कोई दूरी है वो फिक्स्ड है। अगर वो इतनी स्पीड से जा रहा था तो इतना टाइम लगा। 240 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गया तो पाँच घंटे लगा। अब आपको बोला कितने स्पीड से जाए तो उसको लगेगा वन टू बाई थ्री मतलब three one three four five five by three hours लगेंगे। ठीक है, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, आपको क्या बोला, जब 240 की स्पीड थी तो पाँच घंटे लगे, तो कितनी स्पीड होगी कि पाँच बाई थ्री घंटे लगेंगे। तो आप डायरेक्ट बोल सकते हो कि अगर ये समय तीन गुना कम करना है तो स्पीड को तीन गुना बढ़ाना पड़ेगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ना भैया, है कि नहीं? आप खुद सोचो, अगर आपकी रफ्तार तेज होगी तो आप जल्दी घर पहुंचोगे ना, जल्दी कोचिंग पहुंचोगे जहाँ जा रहे हो आप, जल्दी स्कूल पहुंचोगे, है ना? तो स्पीड बढ़ेगी तो समय कम लगेगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो उल्टा कर दोगे एक को, x बाई दो सौ चालीस is equal to five divided by five by three, मतलब मल्टीप्लाई करूँगा तो उल्टा हो जाएगा, है ना? मल्टीप्लाई कर देता हूँ, मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो उल्टा हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर दूँगा तो three by five, five five cut गया, तो एक्स की वैल्यू आ गई दो सौ चालीस into three, three into zero is zero, four three twelve, two carry one, three two six one seven, सात सौ बीस, D is the correct answer. Done, पक्का सब कोई को, चलो इजी है। चलो तो आपको क्या बोल रहा है, ये सारे क्वेश्चंस अगर आपको कोई छोटा भी दिख रहा है, ज्यादा क्लियर नहीं दिख रहा क्वेश्चन, तो ये सारे के सारे मॉड्यूल, ये पूरा का पूरा PDF free of cost study material में ऐप में है। ऐप डाउनलोड नहीं किया तो क्या कर रहे हो, just go and download the app right now. चलो जल्दी से आगे बढ़ते हैं अपन, है ना, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर पहुँचते हैं। कोई क्वेश्चन में अगर आपको एक बार देखने के बाद भी डाउट है तो आप उसको दोबारा देख सकते हो। अगर फिर भी डाउट है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको कौन से क्वेश्चन में डाउट लगा। और एक और बात, अगर आप यहाँ तक पहुँचे हैं तो आपको मैं एक और बात बोल दूँ कि आप मेरे को सारे क्वेश्चन जब आप कर लोगे तो मेरे को बताना इनमें से आपको टफ कौन सा लगा, इजी कौन सा लगा और मॉडरेट कौन सा लगा कमेंट सेक्शन में, ओके। और अगर कोई क्वेश्चन पे अगर आप अलग से चाहते हो कि मैं और स्पेसिफिक वीडियो बनाऊँ या किसी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के ऊपर किसी और पर्टिकुलर क्वेश्चन के टाइप के और क्वेश्चन मैं आपको दूँ, तो ये भी आप मेरे को कहाँ बताएँगे, कमेंट सेक्शन में बताएँगे। यस, चलो सो आगे बढ़ते हैं जल्दी से। A train from station A to station B covers a distance of 616 kilometre at uniform speed of this much. It halts at station B for one hour before starting back. How much time will it take to complete the journey and reach the station A? That is from A to B and back. Total time बताना है। तो एक A स्टेशन से B स्टेशन 616 किलोमीटर था, 616 किलोमीटर जाने में कितना समय लगा, टाइम, ये तो डिस्टेंस था, टाइम लगा 112 किलोमीटर पर आवर, ठीक है।
सॉरी स्पीड, ये तो स्पीड है, टाइम नहीं, speed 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 speed, किस रफ्तार से गया। चलो, और अब वहाँ पर रुका, बी में रुका कितने देर तक, एक घंटे तक रुका, फिर वापस आया सेम स्पीड से, क्योंकि कुछ बोला नहीं है। अब यहाँ पर बात बताओ, जितनी स्पीड से गया उतनी स्पीड से वापस आ रहा है, जितनी दूरी जाते समय लगी उतनी दूरी वापस, तो जो जाते समय समय लगा वापसी में भी उतना ही लगेगा, तो बस जाने समय का टाइम निकाल लो ना। टाइम कैसे निकालोगे, देखो स्पीड आपका क्या होता है, डिस्टेंस बाई टाइम। मैंने आपको बताया ना, speed is your distance by time, तो टाइम क्या हो जाएगा आपका, distance by speed. Time is your time, याद रखना सभी को, टाइम जो होता है वो आपका क्या होता है, distance by speed, distance by speed, ठीक है एवरीवन, एकदम अच्छे से याद रखना, ठीक है। आपका क्या बोला है कि 112 किलोमीटर पर आवर हर एक घंटे में कितना कवर कर रहा है, 112 किलोमीटर। तो 616 किलोमीटर कवर करने में कितना टाइम लगेगा, तो डिवाइड कर दो 616 अपॉन 112, तो 616 अपॉन 112, ठीक है। इतना टाइम लगा जाने में, प्लस इतना ही टाइम लगा वापस आने में, प्लस एक घंटा वहाँ पर रुका, तो ये टोटल कितना होगा ये अपन को बताना है, ठीक है। चलो, तो थ्री टाइम्स में आ रहा है क्या, नहीं सिक्स टाइम्स में आ रहा है, सिक्स टाइम्स में भी नहीं आ रहा है, कितने टाइम्स आ रहा है, डायरेक्ट करके देख लूँगे। छह सौ सोलह, छह सौ सोलह डिवाइडेड बाई एक सौ बारह, ये आपका आंसर आ रहा है फाइव पॉइंट फाइव। तो five point five plus five point five plus one, पाँच पाँच दस और एक ग्यारह और एक बारह, बारह घंटे लगे। C is the correct answer. पूरे पूरे बारह घंटे लगे। देखो कितने स्पीड से जा रहा है, 112 किलोमीटर पर आवर, हर एक घंटे में कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है, 112 किलोमीटर। तो 616 किलोमीटर कवर करने में कितना टाइम लगेगा, 616 अपॉन 112, जो कि आपका आ रहा है 5.5। इसको डिवाइड कर लो, जो जो डिवाइड हो रहा है आपका आंसर आएगा 5.5। तो 5.5 आवर लगे जाने में, एक घंटा वहाँ रुका और फिर वापस आया, तो फिर वापस आने में कितना टाइम लगेगा, उतना ही जितना जाने में लगा, क्योंकि सेम स्पीड है, कोई क्योंकि कुछ बोला नहीं है। तो बारह, एक सौ बारह की स्पीड से गया, 112 की स्पीड से आया, तो जाने में लगा 5.5 आवर, वापसी में भी लगा 5.5 आवर, और एक घंटा वहाँ पर रुका, चाय पानी आराम से नाश्ता वास्ता किया, फिर आया, है ना। तो टोटल कितने लगे, 12 घंटे। तो C is the correct answer. चलो आगे बढ़े, है ना। चलो 36 मिनट में अपन ने 13 क्वेश्चन कर लिए। लाइव क्लास में ये पूरे क्वेश्चन 17 क्वेश्चन करने में 2 घंटे लगते हैं पूरे। चलो, certain distance is being covered in 28 hour, कोई सर्टेन डिस्टेंस है 28 घंटे में कवर हो रही है, अगर स्पीड है 5। देखो ये भी all India Sainik school entrance exam 2019 में पूछा गया है ये सवाल। ओके, आपको क्या बोल रहा है, a certain distance is being covered in 28 hour if a man is speed is 5 kilometre per hour. तो स्पीड और टाइम 28 घंटे लग रहे हैं जब पांच की स्पीड है। If the speed is increased by two kilometre per hour, मतलब सात हो गई तो कितना टाइम लगेगा? इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अरे अभी तो किया कि अगर स्पीड बढ़ाओगे तो समय कम लगेगा, तो एक को रेसिप्रोकल कर दो, किसी भी एक को रेसिप्रोकल कर सकते हैं, तो five by seven is equal to x by अट्ठाईस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव इंटू अट्ठाईस बाई सात, सेवन फोर जा फोर, फाइव फोर जा ट्वेंटी, बीस घंटे लगेंगे। इसी ठीक है, इजी है, सिंपल। यहां पर 28 डिवीजन में था, इसको उठा के उधर ले गए तो मल्टीप्लिकेशन में five into twenty eight by seven, seven four जा ट्वेंटी एट, फाइव फोर जा ट्वेंटी, बीस घंटे लगेंगे। इजी है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, बताया ना कि स्पीड बढ़ाओगे तो समय कम लगेगा आप जो भी ट्रैवल कर रहे हो उसमें। चलो आगे बढ़ते हैं जल्दी से क्वेश्चन नंबर 15 में। In what time a train whose length is 100 meter moving with a speed of 60 kilometer per hour crosses a platform whose length is 150 meter। देखो मैं इस टाइप के questions again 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 again, चलो इस टाइप के क्वेश्चंस में भी मैंने आपको बताया किस टाइप से करना है। अलग से स्पेशल ज्ञान की बात डायरेक्टली फ्रॉम कृष्ण जी याद आ रही है क्या बच्चों, है ना? अगर याद आई है तो कमेंट सेक्शन में बताना मेरे को, कमेंट सेक्शन में बताना अगर आप लोगों को ये बात याद आई है तो। चलो जल्दी से, आ, एक ट्रेन है जिसकी लेंथ कितनी है 100 मीटर और एक प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म की लेंथ है 150 मीटर। आप कब बोलोगे कि इसने इस ट्रेन को क्रॉस किया, इस ट्रेन ने इस प्लेटफॉर्म को क्रॉस किया? जब ये यहां से यहां जाएगी तब? ना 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 ना, जब यहां जाएगी तब। तो अब आप सोचो ये ट्रेन पहले थी यहां, है ना, ये इसकी इनिशियल पोजीशन थी, तो कॉपी कर लेते हैं और एक और पेस्ट कर लेते हैं और इसका कलर भी कर देते हैं चेंज, फाइनल वाले का कलर कर देते हैं चेंज। तो ये ट्रेन थी यहां पर, ठीक है, यहां से जब ये ट्रेन चल के यहां आ जाएगी तभी आप बोलोगे कि क्रॉस करी। तो एक्चुअल में ट्रेन ने कितना चला, तो इसके स्टार्टिंग पॉइंट को देखोगे तो यहां से यहां तक तो कितना चला, 150 प्लस 100, 250 मीटर डिस्टेंस है। या अगर इसके ये वाले पॉइंट को देखोगे तो ये पॉइंट यहां से चला यहां तक, तो भी 150 प्लस 100, 250 मीटर चला। याद है जब भी मैं बोलता हूं कि एक पोल को क्रॉस किया तो जो ट्रेन की लेंथ है वही डिस्टेंस होगी, लेकिन अगर ब्रिज को या प्लेटफॉर्म को या किसी और ट्रेन को क्रॉस किया तो जो दूसरे ट्रेन की या ब्रिज की लेंथ है प्लस ट्रेन की लेंथ है, दोनों ऐड होने के बाद डिस्टेंस होगा कवर्ड, है ना। जैसे ये ट्रेन यहां से चल के छुक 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 गाड़ी यहां तक आ गई, तो कहां तक का चली, यहां स्टार्टिंग पॉइंट को देखो, स्टार्टिंग पॉइंट यहां से लेकर के यहां तक चला, तो कितना चला, 150 प्लस 100। अगर इसके पीछे वाले पॉइंट को देखोगे ट्रेन के, तो ये यहां से लेकर के यहां तक चला, तो 150 प्लस 100, 250 मीटर चला है ट्रेन का हर एक पार्ट। चलो बस और स्पीड डिस्टेंस दिया है और स्पीड दिया हुआ है कितना? 60 किलोमीटर पर आवर, है ना? तो बस आपको क्या बताना है? टाइम। तो मैंने क्या बोला था, टाइम कैसे निकालोगे? डिस्टेंस बाई स्पीड, लेकिन यूनिट सेम होनी चाहिए, याद रखना यूनिट क्या होनी चाहिए? सेम। यहां पर है मीटर और यहां पर है किलोमीटर, तो या तो इसको आप किलोमीटर में कन्वर्ट कर लो, सिंपल सी बात, इसको किसमें कन्वर्ट कर लो? किलोमीटर में। किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे? डिवाइड बाई थाउजेंड। मीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं? डिवाइड बाई थाउजेंड। क्या करते हैं? डिवाइड बाई थाउजेंड। तो डिवाइड बाई थाउजेंड करोगे तो डेसिमल तीन आगे बढ़ जाएगा, एक दो तीन, पॉइंट टू फाइव किलोमीटर बन जाएगा। ये कितना बन जाएगा? Point two five, zero point two five kilometre. तो टाइम हो जाएगा डिस्टेंस बाई स्पीड, है ना। चलो अब अगर ऊपर अगर मेरे को दो जीरो मल्टीप्लाई करने हैं तो नीचे भी दो जीरो मल्टीप्लाई करने पड़ेंगे, है ना। और ये मेरा जो टाइम आएगा ये मेरा आएगा आवर्स में। ये किसमें आएगा टाइम मेरा? ये टाइम मेरा आएगा आवर्स में। तो मेरे को किसमें टाइम चाहिए? सेकंड्स में। तो एक घंटे में कितने सेकंड्स होते हैं? थ्री सिक्स जीरो जीरो। तो एक जीरो ने एक जीरो को मार दिया, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स। Now sixty से मल्टीप्लाई कर देंगे तो two point five into six, two point five into six, five six thirty zero, carry three, six two twelve, thirteen fourteen fifteen, one five zero zero, दो के आगे डेसिमल, एक दो के आगे डेसिमल, फिफ्टीन सेकेंड्स, पंद्रह सेकेंड लगेंगे। A is the correct answer. ठीक है, अब इसको करने के और भी तरीके हैं। आप पहले ये जो किलोमीटर पर आवर है इसको किसमें कन्वर्ट कर लो? मीटर पर सेकेंड। कैसे? फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके। अब ये मीटर पर सेकेंड में आ जाएगा फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके, तो बस उससे इसको डिवाइड कर दो, आपके पास आंसर आ जाएगा। तो या तो आप पहले इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लो और इसको 250 रख दो मीटर में, इसको भी मीटर में रखो, इसको भी मीटर पर सेकंड में, फिर जो आप डिवाइड करोगे तो डायरेक्ट आपका आंसर आएगा किसमें? सेकंड्स में। बट मैंने क्या किया, इसको मैंने किलोमीटर में कन्वर्ट कर लिया और ये भी किलोमीटर पर आवर, तो अब मेरा आंसर टाइम किसमें आया? आवर में, घंटे में। तो घंटे को सेकंड्स में कन्वर्ट करने के लिए मैंने क्या किया, 3600 से मल्टीप्लाई, सिक्सटी इंटू सिक्सटी से मल्टीप्लाई। ठीक है, दोनों तरीके हैं, आपको जैसे करना है करो, आंसर पक्का सेम आएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है। रिकॉर्डिंग हो रही है ना, पता चला मैं इतना देर से चिल्ला रहा हूँ, कई बार ऐसा होता है, पता है रिकॉर्डिंग में रिकॉर्डिंग बीच में ऑफ हो गई, पॉज हो गई, और ऊपर से मैं चिल्लाए पड़ा हूँ, चिल्लाए पड़ा हूँ, एनर्जी दिए पड़ा हूँ, फिर इतना अफसोस होता है दोबारा रिकॉर्ड करना पड़ेगा, बहुत बार हुआ है। चलो फौजी बैच के जो मैं लेक्चर्स रिकॉर्ड कर रहा था, है ना, फोर्टी आवर्स के आपके लेक्चर्स हैं, उसमें काफी बार ऐसा हुआ है। Man cover a distance of forty kilometre, ठीक है, he covers first ten kilometre at ten kilometre per hour, the second 10 kilometer at 20 kilometer per hour and third 10 kilometer at 30 kilometer per hour and last 10 kilometer at 40 kilometer per hour. What is the average speed of the man? Average speed बताना है, ठीक है। तो याद रखना एवरेज स्पीड भी मैंने आपको बताई है। एवरेज स्पीड क्या होती है? Total distance upon total time. सारी बातें मैंने आपको बताई है, हर एक एक चीज आपकी लाइव क्लास में है और आपके रिकॉर्डेड लेक्चर्स में है, जो आपकी मैंने फौजी बैच के आपको लेक्चर्स दिए हैं। तो देखो Sainik School एंट्रेंस एग्जाम 2019 में सवाल पूछा था, एवरेज बताना है। तो देखो अगर मैं समय निकालूं, टोटल चार हिस्सों में डिवाइड किया है पार्ट को, एक दो तीन चार, ये दस की, सब दस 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 किलोमीटर, तो टोटल डिस्टेंस तो है फोर्टी किलोमीटर। अब मेरे को निकालना है टोटल टाइम। स्टार्टिंग का दस किलोमीटर ट्रैवल किया है कितने से, दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, है ना। तो टेन बाई टेन कितना टाइम लगा होगा, एक घंटा, ठीक है। अब बताओ दस किलोमीटर चलना है और स्पीड कितनी है दस किलोमीटर पर आवर, मतलब एक घंटे में दस किलोमीटर चल रहे हो, तो दस किलोमीटर चलने में कितना टाइम लगेगा, एक घंटा। अब अगर आप अपनी स्पीड डबल कर दो तो टाइम क्या लगेगा, आधा। अगर आप बीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहे हो, बीस, एक घंटे में बीस किलोमीटर, तो दस किलोमीटर चलने में कितना टाइम लगेगा, आधा घंटा। ओरली बता सकते हो या डिवाइड कर सकते हो टेन बाई ट्वेंटी, यहाँ टाइम कितना लगेगा, टेन बाई थर्टी, यहाँ का टाइम कितना लगेगा, टेन बाई फोर्टी। याद हो गया होगा ये तो। अभी टाइम क्या होता है, distance by speed, distance by speed. यहाँ पर स्पीड कितनी है थर्टी, तो टेन बाई थर्टी, यहाँ पर कितनी टेन बाई फोर्टी। तो टोटल टाइम कितना लगा, टोटल टाइम आपको लगा one plus one by two plus one by three plus one by four, क्योंकि एक जीरो ने एक जीरो को मार डाला एरमी से, है ना। तो आंसर आ गया। अब आपका एलसीएम ले लोगे तो फोर थ्री ट्वेल्व एलसीएम, तो वन इंटू ट्वेल्व तो ऊपर भी ट्वेल्व, टू सिक्स जा तो ऊपर भी सिक्स, थ्री फोर जा तो ऊपर भी फोर, फोर थ्री जा तो ऊपर भी थ्री, ठीक है। Six four ten, ten twenty two, twenty two plus three, twenty five by twelve, ये आ गया टाइम, टोटल लग गया ये टाइम। अब टोटल टाइम आ गया, टोटल डिस्टेंस आ गया, ओके, टोटल टाइम आ गया, टोटल डिस्टेंस आ गया। तो एवरेज स्पीड जो आपकी होती है एवरीवन, एवरेज स्पीड, ये एवरेज स्पीड होती है total distance upon total time, total distance upon total time. So total distance कितनी है forty divided by total time, total time कितना है पच्चीस बाई बारह, पच्चीस बाई बारह, तो चालीस इंटू बारह बाई पच्चीस, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, फाइव एट ज़ा फोर्टी। तो मल्टीप्लाई करके रैशनल में दिया है कि कैसे दिया है, अच्छा डेसिमल में दिया है, डेसिमल में दिया तो वो कर देते हैं, फाइव टू ज़ा टेन, डॉट लगा देंगे तो जीरो, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, एट फोर ज़ा थर्टी टू का टू कैरी थ्री, का two carry three, eight to ज़ा sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, one, nineteen point two, nineteen point two, nineteen point two, B is the correct answer. ठीक है, ठीक है एवरीवन, एवरीवन करेक्ट है ये, डन। देखो सिंपल, थोड़ा लंबा था, I know थोड़ा लंबा था, लेकिन इजी था ये क्वेश्चन आपका क्या था, इजी। आपका all India Sainik school entrance exam दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था। आपको क्या बोला, टोटल चालीस किलोमीटर है, पहले दस किलोमीटर को दस की स्पीड से चला, फिर दस किलोमीटर को बीस की स्पीड से, फिर दस किलोमीटर को तीस की स्पीड से, फिर दस किलोमीटर को चालीस की स्पीड से। तो एवरेज स्पीड बताओ, एवरेज स्पीड क्या होती है? Total distance upon total time. बताया हूं मैं आपको। तो टोटल डिस्टेंस कितना है? 10 10 10 10 40। तो बोल ही रहा है कि टोटल कितना चला? 40। मतलब समय निकालना था। तो पहले समय कितना लगा? 1, बाद में समय कितना लगा? 1 बाई टू, फिर समय कितना लगा? 1 बाई थ्री, फिर समय कितना लगा? 1 बाई फोर। तो टोटल समय कितना लगा? टोटल समय इतना लगा, टोटल डिस्टेंस ये, total distance by total time किए, आपकी स्पीड आ गई। एवरेज स्पीड कितनी आ गई? 19.2 kilometre per hour. This is your average speed. चलो लास्ट सवाल, लास्ट सवाल 46 मिनट में आपके पूरे 17 सवाल हो गए। सोचो कितना टाइम बचा आपका। ऐसे ही आपके पूरे Sainik School के Previous Year Question, 3 साल के Previous Year Questions के Video Lectures अब आपको हर दिन मिलेंगे, हर दिन दो दो भी मिल सकते हैं, एक एक मिल सकते हैं। तो टाइम निकालो और इनको जितना जल्द से जल्द जो क्वेश्चन में डाउट है उसमें आओ, उसमें चेक करो, ठीक है। चलो, so a train is running at 75 kilometre per hour. ये 2018 Sainik School का 2018 का सवाल है ये, ठीक है। क्या बोल रहा है? Train is running at a speed of 75 kilometre per hour, how much time will it take to cover a distance of 350 kilometre. Again time कितने बार यूज कर लिया? टाइम क्या है आपका? इस डिस्टेंस बाय स्पीड। टाइम क्या है आपका? डिस्टेंस बाय स्पीड है कि नहीं? आपका टाइम, टाइम क्या है? डिस्टेंस बाय स्पीड, ठीक है। सो टाइम है आपका डिस्टेंस बाय स्पीड। डिस्टेंस कितना है? 350 अपॉन स्पीड कितनी है? 75। तो दोनों को डिवाइड कर देंगे तो ये आपका आंसर आर में आ जाएगा। फाइव वन ज़ा five, six seven two, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। फाइव सिक्स ज़ा थर्टी फाइव, सेवन ज़ा थर्टी फाइव, जीरो, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव, सिक्स सेवन टू, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। अब थ्री से नहीं जाएगा तो फोर्टीन डिवाइड बाई थ्री, तो फोर्टीन थ्री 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 फोर ज़ा ट्वेल्व, दो बज गया। तो चार घंटे पूरे और two by three hour, two by three hour मतलब कितने मिनट्स हो गए? इंटू सिक्सटी थ्री चालीस मिनट, चार घंटे चालीस minute. D is the correct answer. चलो four two by three hour को कन्वर्ट करना आता है ना मीटर मिनट में, कैसे? आपका आंसर कितना है? फोर टू बाई थ्री, तो चार तो पूरे घंटे और एक घंटे का कितना हिस्सा? टू बाई थ्री, तो एक घंटे में कितने मिनट्स होते हैं? साठ, तो sixty into two by three कितना आ गया? फोर्टी मिनट्स। तो फोर आवर पूरे और मिनट्स में कितने? फोर्टी मिनट्स। ये कन्वर्ट करना आता है ना, क्लास में कई बार बताया हूं। फोर टू बाई थ्री का मतलब क्या है? चार घंटे तो पूरे के पूरे और कितने? दो, तीन में से दो हिस्सा। अगर आप एक घंटे का तीन हिस्सा करोगे तो उसमें से दो हिस्सा है ना। तो एक घंटे में कितने मिनट्स होते हैं? साठ मिनट। तो सिक्सटी का टू बाई थ्री, तो सिक्सटी इंटू टू बाई थ्री मतलब फोर्टी मिनट्स। तो फोर आवर फोर्टी मिनट्स लगेंगे। और ये सिंपल फॉर्मूला के ऊपर था, time equal to distance by speed. Done, पक्का, सारी चीज हो गई। चलो पूरे क्वेश्चन खत्म है कि नहीं? चलो तो मैं फिर से आपको एक बार बता दे रहा हूं चैप्टर के एंड में, है ना, कि आपके लिए कौन-कौन से कोर्सेज हैं। अगर आप डायरेक्ट यहां पर आए हैं तो हम आपको उस कोर्सेज के बारे में बता दें।
Sainik school के लिए तो आपका 2023 का कोर्स चल ही रहा है, अभी आपकी एग्जाम है, उसके लिए मैं और shresth sir आपके लिए दिन रात लगे हुए हैं, कुछ ना कुछ नया लाना, रिकॉर्ड करना, या तो कुछ आपके लिए मेंटी या समथिंग कुछ ना कुछ में लगे हुए हैं, है कि नहीं। चलो, और Sainik School 2024 का बैच भी लॉन्च हो चुका है। आप में से कई सारे लोग ऐसे हैं जो मेरे को साथ बोल रहे थे कि आप, हम आपके छोटे भाई बहन भी हैं, तो क्या अगले साल फौजी बैच रहेगा कि नहीं रहेगा? अरे भाई रहेगा, और हर साल जैसे इंप्रूवमेंट हो रहा है, अगले साल इस बैच में आपको तो भाई और ताबड़तोड़ चीजें मिलने वाली हैं। आप देख रहे हो किस तरीके से मैं और shresth sir अपना पूरा इंजीनियरिंग दिमाग है ना, अपना पूरा एक्सपीरियंस, किस तरीके से सारी चीज को कंबाइन करके आपके लिए नई से नई चीजें लेकर के आ रहे हैं। माइंड मैप, आपका मेंटी, कौन बनेगा करोड़पति, ऐसे बहुत सारी चीजें, तो वो सारी चीजें भी रहेंगी अगले साल, लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड और टेस्ट और सब कुछ फौजी बैच Sainik School के लिए 2024 का। इसके बारे में आपको सब कुछ मालूम है और इसकी फीस मात्र चौदह सौ रुपए है। एवरीवन, इस पूरे बैच की फीस पूरे साल भर की है ना, 2024 फरवरी एंड तक आपका ये कोर्स है, 2024 फरवरी एंड तक, तो उसकी कोर्स है मात्र चौदह सौ रुपए। अगर आप हर महीने की निकालोगे तो आई थिंक पचास साठ रुपए से भी कम आएगी, है कि नहीं। चलो अब आगे बढ़ते हैं, साठ सत्तर रुपए के आसपास आएगी। नाउ फौजी बैच Navodaya 2024 के लिए भी बैच है और अभी 2023 के लिए रिवीजन बैच है। रिवीजन बैच मतलब अभी आपका जो 2023 में आपका एग्जाम होगा, अभी डेट अभी तक नहीं आई है, है ना, जब डेट आएगी तो उससे पहले आपका यहाँ पर पूरे लेक्चर्स तो हैं, पूरे डिटेल्ड लेक्चर्स पूरे के पूरे हैं। माइंड मैप और माइंड मैप का रिविजन लेक्चर्स भी यहाँ पर अपलोड होगा। जो Navodaya के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी बताए जाएंगे और Navodaya के लिए जो आपके Previous Year Questions है वो भी यहां पर सॉल्व किए जाएंगे। मात्र वन नाइंटी फाइव रुपीज में अभी आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो और इस चीज को चेकआउट कर सकते हो। और RMS के लिए भी आप बैच जाकर के देख सकते हो। ये सारे बैच की सारी डिटेल्स आपकी पूरी के पूरे ऐप में है, तो लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में, जाओ चेक करो, है ना, और एंजॉय करो। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। फिर मिलूंगा आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।